आज चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ ट्रेंडिंग टमाटर की चटनी। इसे बनाना बहुत ज़्यादा सिंपल है एंड इसका टेस्ट रियली में बहुत अमेजिंग है। तो बस चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैंने यहाँ पर लिया है पैन और इसमें ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल और साथ में ऐड कर देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर हाफ़ कट टमाटर लिया है। तो यहाँ पर आपको लाल लाल टमाटर लेना है ताकि चटनी एकदम परफेक्ट तैयार हो। तो हल्का सा मैं स्प्रिंकल कर देंगे नमक ताकि जो टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए एंड ढककर पकाएँगे स्टार्टिंग में दो मिनट के लिए। एंड दो मिनट के बाद टमाटर को हम पलट देंगे एंड वापस से ढककर पकाएँगे दो मिनट के लिए। तो चलिए टमाटर बिल्कुल अच्छे से पक चुका है तो जो इसका छिलका है वो हम निकाल लेंगे एंड टमाटर को ट्रांसफ़र कर देंगे एक मिक्सिंग बॉल में एंड बिल्कुल अच्छे से इसे मैश कर लेंगे। तो आप अपने तरीके से इसे मैश कर सकते हो, मैं यहाँ पर फॉक से मैश कर रही हूँ। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिया है कुकिंग ऑयल और इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन। तो ये वाली चटनी बिना लहसुन प्याज की नहीं अच्छी लगेगी तो आप ज़रूर से ऐड करना। तो यहाँ पर मैंने लहसुन को भी तेल में अच्छे से भून लिया है, इसे भी ऐड कर देंगे टमाटर में और इसे भी मैश कर लेंगे। एंड बस नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ बिल्कुल फाइन चॉप किया हुआ एक मीडियम साइज़ का प्याज और साथ में ऐड कर रही हूँ काश्मीरी लाल मिर्च। इसे तीखा कम होगा बट कलर बहुत अच्छा आएगा। और साथ में ऐड कर रही हूँ टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। पहले भी नमक ऐड हो चुका था, यहाँ पर कम ऐड करना है। और साथ में ऐड कर दे रही हूँ दो हरी मिर्च फाइन चॉप करके। तो मुझे थोड़ा तीखा पसंद है, बाकी आप तीखा अपने अनुसार रख सकते हो। और साथ में ढेर सारा ऐड कर रही हूँ धनिया पत्ता और नींबू का रस, बस अच्छे से मिक्स करेंगे। एकदम खट्टी मीठी चटपटी हमारी चटनी तैयार है। तो आप इसे रोटी, चावल, चपाती, पराठा, ब्रेड कुछ के साथ भी इंजॉय करो, बिल्कुल परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। तो मैंने इसे सर्व किया रोटी के साथ में, इसका टेस्ट रियली में बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो आज ही ट्राई करो एंड आपकी रेसिपी कैसी बनी मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर करना। अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर एंड अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो। मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय।